खतरनाक हुआ साइक्लोन हामून, सात राज्य में अलर्ट, जाने कितना डालेगा असर, भीषण चक्रवाती तूफान में बदला तेज, देखते हैं खास रिपोर्ट अंदर की बात में।
बंगाल की खाड़ी में उठ रहे चक्रवाती तूफान हामून को लेकर आईएमडी ने नया अपडेट जारी किया है। वहीं मौसम विभाग ने चक्रवाती तूफान तेज को लेकर भी बताया कि यमन ओमान तटों को पार कर सकता है, जो कि बहुत ही गंभीर चक्रवाती तूफान होगा। इसके साथ ही मछुआरों के लिए एडवाइजरी जारी की गई है और कहा गया है कि 25 अक्टूबर की रात तक पश्चिम मध्य अरब सागर में न जाए। चक्रवाती तूफान हामून को लेकर मौसम विभाग ने जानकारी देते हुए बताया कि बंगाल की खाड़ी के ऊपर बना गहरे दबाव का पिछले छह घंटों के दौरान 14 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से उत्तर की ओर बढ़ रहा है और चक्रवाती तूफान में तब्दील हो गया। मौसम विभाग के अनुसार अगले 12 घंटों के दौरान उत्तर पश्चिम बंगाल की खाड़ी के ऊपर इसके एक तीव्र चक्रवाती तूफान में तब्दील होने की संभावना है। मौसम विभाग ने पश्चिम बंगाल, ओडिशा, मिजोरम और मेघालय सहित सात राज्य में बारिश की चेतावनी जारी की है। पश्चिम बंगाल, ओडिशा, मिजोरम और मेघालय सहित सात राज्य में बारिश की चेतावनी जारी की है। ओडिशा सरकार ने सभी जिला अधिकारियों को किसी भी आपात स्थिति से निपटने के लिए तैयार रहने का निर्देश दिया है। वहीं इसी बीच पश्चिम बंगाल में मौसम विभाग ने पूर्व मेदिनीपुर, कोलकाता और दक्षिण 24।